आयोधिया में लॉक्डाउन के दूसरे चरण के दौरान प्रसाशनिक अधिकारी लगातार प्रमुख छेत्रों का दौरा कर रहे हैं जिला अधिकारी और अनुज्ञा और ऐसे स्प्याश इश्टिवारी में अब खुद कमान समाल रखी है वही जिला अधिकारी और अनुज्ञा ने कहा कि लॉक्डाउन तीन महीं तक पूरी तरह लागू रहेगा कोर्नावारस के संक्रमन को लेकर लॉक्डाउन का दूसरा चरण जारी है गनीमत है कि अब तक आयोधिया में कोई भी व्यप्ति सामने नहीं आया है हाला कि यहां अब तक 11 जमाती कोरेंटाइंग किये जा चुके है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की अपील के बाद प्रसाशन पहले से अधिक सक्त हो गया है नियमों के लंगन पर अब तक 3,4,000 रुपे से जादा जुर्माना वसूला जा चुका है लोगडाउन के अब तीन मही तक बढ़ाय जाने के बाद अप्रसाशन आयोध्या में पुरी तरह सतर्क है शेहर के साथ ग्रामीन छेतरों में भी कड़ी नजर रखी जा रही है महीं SSP आशिश तीवारी ने कहा कि लोगडाउन को लेकर केंद सरकार की गाइडलाइन का पूरी तरह पालन कराया जा रहा है महीं जी लाधिकारेंस पस्ट किया कि लोगों के मन में आशन का उत्पन नहीं होनी चाहिए कि 20 तारिक के बाद लोगडाउन में डील दी जाएगी लोगडाउन को पूरी तरह 3 मही तक बढ़ाया गया है लोगों को आवश्यक दरस्तों की होम डिलेवेज सुनस्चित कराया जा रही है इसके लिए दुकानदारों को सपस्ट निदेश दिये गए है अब तक जिले में 200 लोगों का कोरोना टेस्ट के सैंप्लिंग करायी गई है लेकिन इसमें से कोई भी व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव नहीं पाया गया है आगे भी संधिक्तों को लेकर जाज करायी जा रही है